मित्रुन वश्कार अपने अनभवों को साजा कनने के क्रम में एक करीब बच्चपन साल पुरानी याद मैं ताजा कर रहा हूँ अपनी आपको भी साज़े किस्ट सुनके अपना बच्चपन याद आ जाए मुझे ऐसा लगता है बिलकुल आएगा मुझे बच्चपन से ही पिक्चर देखना का बहुत सौक था जब भी कोई घर से मालम पढ़ता था कि पिक्चर देखने जाना है तो मैं पीछे लग लेता था हुआ यूँ कि हम एक रिष्टेदार के साधी में हुए माता जी अपने मौसी के बच्चे की शाधी में अजमिर गई अजमिर में नाला बयार में उनकी पान की दुकान थी नाला बयार की विसिष्टा ये थी अब आज है के नहीं पता नहीं है मेरे को लेकिन उस समय विवस्था ये थी उसमें कि जरासा भी पानी गरता था तो आप समय लें कि वहां नाला सा बैने लगता था और उसमें स्कूटर, कार, ठेले, याने क्या क्या सामान है ना बैता हुआ निकल जादा था हुआ क्या कि अब शादी में मेहमान आये थे तो विवस्ता जमती है कि भई आज चलो पिक्चर रचे देखते हैं उस समय राय स्कंदा सर्बलट एवर की पिक्चर लगीती आ राधना हमें तो इतना ग्यान नहीं था लेकिन हां ये पता था कि हमारे कुछ मौसाजी और मामा जी ये पिक्चर देखने का प्लान मना रहे हैं तो हमारे कान तो सब लगे रहते थे पता पड़ा के ये पिक्चर द ये पिक्चर देखने अब बाल हट अब क्या उस समय हाप पैंट और सठ पैंते थे तो इस दिन उस दिन भी इस तितिव क्या थी पानी कर रहा था और पानी करने के करन ये वहाल मने जेकिंड Shapalit कि दिशल कराता पिक्चर के लिए वही है सिनेमा फॉल चलना है फलानी टौकी में अब हमने जिद कर ली कि नहीं हम भी जाएंगे तो हमारे मामा जी थे और नहीं का अच्छा वह एक काम करो दुरगेश तुम जाओगे कैसे तुम तो नंगे पैरो अपने जूते पहन के आओ उपर से हमने का हम जी जूते पहनन गए और अपना तांगा हखा दिया तो हम वे खंब गड़े जूते पहन के आहां हमारे दिमाग में बड़ी उथाल प्रण होड़ा है सब लोग टांगे में बैटने को तयार ख़डए है और हम से कह जी आया कि आप जाईए चपल जूते पहन के आईए हम उपर गए और पता नहीं क्या हुआ कि हमने तत्काल वहां उपर देखा जूते उठाए हाथ में जूते लेके और सीधे नीचे गेट पे आए देखा कि तांग आया ना पचास कदम आगे बढ़ चुका था और अबाई लगाई क देखें तो जूते हाथ में लिए और हम सडक पनाले में कुन पड़े और घुटने वर पानी था और दोड़ते हुए उनने फित तांगा रोका और तांगा रोकने के बाद हमें बढ़ा उनने क्यों तुम जूते पेंगे नहीं आए पूले हमें लग रहा था कि हम जूते प अपना अनभव अपनी यादा आपके साथ सेयर कर रहा हूं हो सकता है आपको भी अपनी कुछ ऐसी यादा आ जाएं बहुत बहुत धन्यवाद मैं फिर अपनी यादों के साथ प्रश्टत होंगा बहुत धन्यवाद